Student, welcome to in Shantikunj online class. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पदार्थ एवं उनके गुण, matter and their qualities. हमारे चारों ओर हमें तरह तरह की वस्तुएँ दिखाई देती हैं। इनके आकार, रूप और रंग अलग अलग होते हैं, जैसे नमक, चीनी, कोयला, लोहा, सोना, किताबें, मेज, कुर्सी, हवा, जल, दरवाजे, खिड़की आदि। ये सभी वस्तुएँ किसी न किसी पदार्थों की बनी होती हैं। विभिन्न विभिन्न वस्तुएँ विभिन्न पदार्थों की बनती हैं। पदार्थ वह तत्व है जो स्थान घेरता है और इसमें भार होता है, वेट होता है इसमें। सभी पदार्थ सूक्ष्म कणों से मिलकर बने होते हैं। पदार्थ किससे बने होते हैं? सूक्ष्म कणों से मिलकर। इन्हें अणु कहते हैं। ये अणु इतने छोटे होते हैं कि इन्हें नग्न आंखों से नहीं देखा जा सकता, सिर्फ आई से हम ऐसे नहीं दे सकते। एक ही पदार्थ के अणु एक समान होते हैं, दूसरे पदार्थ के अणु भिन्न होते हैं। अणुओं के बीच बीच में रिक्त स्थान होता है, जिनके अंतराणुक स्थान कहते हैं। पदार्थों की अवस्था, पदार्थों की तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव, गैस, यानी solid, liquid and gas. Matter के ये तीन टाइप्स होते हैं। सॉलिड, पहले ठोस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ठोस के अणु पास पास होते हैं, इसमें अणु स्वतंत्र रूप से गति नहीं करते। ठोस पदार्थ के अणु एक शक्तिशाली बल से बंधे होते हैं। इस बल को अंतर अंतराणुक बल कहते हैं। इन पदार्थों का अंतराणुक बल अधिक होता है। ठोस पदार्थ कठोर तथा मजबूत होते हैं। इनका आकार व आयतन निश्चित होता है, जैसे पत्थर, लकड़ी, हीरा, साबुन आदि ठोस पदार्थ है। अब लिक्विड देखिए, द्रव के अणु ठोस की तरह पास पास नहीं होते हैं। द्रव आसानी से गति कर सकता है। द्रव के अणुओं के बीच लगने वाले अंतराणुक बल ठोस से कम होता है। इनके अणु एक दूसरे को मजबूत से मजबूती से आकर्षित नहीं करते। द्रव पदार्थ का आयतन तो निश्चित होता है, लेकिन आकृति निश्चित नहीं होती है। इन्हें जिस बर्तन में रखा जाता है उसका आकार ग्रहण कर लेते हैं, जैसे पानी, तेल और दूध। इसमें बच्चों वो पदार्थ होते हैं जो पेय पदार्थ होते हैं, जैसे पानी, जल, दूध, ठीक है। गैस देखिए, गैस के अणु द्रव की अपेक्षा बहुत दूर दूर होते हैं। इनमें अणुओं के बीच आने वाला अंतराणुक बल बहुत कम होता है। इनके बीच बीच में बहुत अधिक स्थान होता है। ये किसी भी दिशा में गति कर सकते हैं। गैस का आयतन और आकार निश्चित नहीं होता। इसे चित्र पात्र में रखा जाता है। जिस पात्र में रखा जाता है उसका स्थान घेर लेती है। गैस को हाथ में नहीं पकड़ जा पकड़ा जा सकता। ओके, तो बच्चों आपको होमवर्क पे गैस, लिक्विड, सॉलिड और गैस के एग्जाम्पल्स लिखने हैं, ठीक है। कौन कौन से इनके उदाहरण होते हैं, उनके नाम लिखने हैं, ठीक है। Thank you, have a nice day.